हेलो दोस्तों मैं हूं रजत इस वीडियो में बात करेंगे रोबोट 2.0 की ये फिल्म 2018 में रिली जोने वादी हो और ये पहले आई फिल्म रोबोट का दूसरा भाग होगी आपको बता दो की इस वीडियो में आपको बताऊंगा रोबोट 2.0 की ऐसी 10 बाते जो आपको नहीं पता होगी सबसे पहली बात तो इसमें रजनी कांत आपको एक नहीं दो नहीं तीन नहीं बलकि पांच अवतार में नज़े रहेंगे गो है एमी जेक्शन जिनका लुक के बारे में कोई खासी जानकरी नहीं मिली लेकिन एक फोटो रिलीज की गई थी जिसमें उन्हें भी रोबोट के किरदार में नज़र आ रही थी जिससे ये अनुमान लगाए जा सकता है कि वो भी इस फिल्म में रोबोट के रोल में नज करना करना पड़ा काफी मुश्किल होई लेकिन आखरी में कामियाब हुए चटी बात ये पांचवी बात ये कि इसमें वी एफेक्स का इस्तिमाल किया गया है जो कि बहुवली में भी किया गया था लेकिन इसमें पूरी तरह वी एफेक्स का इस्तिमाल किया गया है जिससे हॉलिवुड से compare की जा सकती है और चट्टी बात यह है कि Robot 2 इसका नाम रखा जाना था लेकि इसका नाम Robot 2 नहीं रखा गया किसी कानूनी मामलव कारण इसलिए इसका नाम Robot 2 से Robot 2.0 रख दिया जिससे Robot के नए वर्जन का पता चलता है और इसमें आपको बता दू कि यह पहले फिल्म आई रोबोट का दूसरा भाग है उस फिल्म में दिखाया गया था कि फिल्म 2020 में खतम होई थी यानि रोबोट 2.0 2020 के आगे का सीन हमें दिखाएगी और यह भारत की ऐसी इकलोते फिल्म है जिसे 3D कैमरे से पूरी तरह शूट किया गया है इसके साथ ही इसे 15 भाषाओं में रिलीज किया जाएगा और आपको बता देगी यह बॉलिवुड की सबसे महंगी फिल्मों में से एक होगी जिसे 400 करोड के बजट में बनाया जाएगा इससे पहले भाषाओं बली 2 को 200 करोड के बजट में बनाया गया था और यह भारत की नंबर 1 सबसे महंगी फिल्म होगी लेकिन उसे के साथ ही एशिया की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी महंगी फिल्म होने वाली है तो दोस्तों आप हमें कमेंट में बताईए कि फिल्म कितना कमा सकती है और किस किस के सारे रिकोड तोड़ पाईगी या नहीं तोड़ पाईगी आप हमें कमेंट में जवाब दीज्यों वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नेक्स्ट वीडियो को साथ फिर्स लोटूँगा चब तक के लिए धन्यवाद